नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar. मैं हूं करिश्मा सिंह। बिहार में जल्द ही पंचायत चुनाव होने वाला है। ईवीएम को लेकर पेच फंसा हुआ है। राज्य निर्वाचन आयोग और भारत निर्वाचन आयोग के बीच ईवीएम को लेकर पेच फंसा हुआ है, जिसको लेकर पटना हाई कोर्ट में भी रिट याचिका दायर की गई है। हाई कोर्ट ने यह स्पष्ट कर दिया है कि राज्य निर्वाचन आयोग और भारत निर्वाचन आयोग आपस में समझ ले और जो भी फैसला आएगा उसे हमें बताए। आपको बता दें कि राज्य निर्वाचन आयोग और बिहार सरकार पंचायत चुनाव को लेकर तैयारियां जोरों पर कर दी है। इसके साथ ही एक बड़ी खबर सामने आई है। खबर यह है कि एक बदमाश युवक ने सोशल मीडिया पर एक महिला की अश्लील तस्वीर Viral कर दी है। लेकिन सबसे बड़ी बात तो यह है कि वह महिला इस बार पंचायत चुनाव में मुखिया के पद पर दावेदार यानी कि दावे ठोकने वाली है। आगे क्या कुछ खबर है आपको इस वीडियो में बताते हैं। मामला जमुई जिले के लक्ष्मीपुर थाना क्षेत्र की है, जहां हरला गांव से पुलिस ने एक युवक को गिरफ्तार किया है। युवक के ऊपर आरोप है कि एक महिला की अश्लील तस्वीर उन्होंने सोशल मीडिया पर Viral की है। गिरफ्तार युवक की पहचान रंजीत शाह के पुत्र प्रिंस शाह के रूप में हुई है। लक्ष्मीपुर के थानेदार मृत्युंजय कुमार पंडित ने बताया कि पुलिस ने आरोपी प्रिंस शाह को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। आगे की कार्रवाई की जा रही है। प्रिंस शाह के खिलाफ लक्ष्मीपुर थाना में IT act के तहत कांड संख्या चौवन इक्कीस दर्ज की गई है। लक्ष्मीपुर के थानेदार मृत्युंजय कुमार पंडित के मुताबिक आरोपी प्रिंस शाह ने एक महिला का अश्लील फोटो सोशल मीडिया पर Viral किया है। जब पुलिस ने गिरफ्तार कर उससे पूछताछ की तो उसने पुलिस के सामने कबूल किया कि ऐसी घटना को उसने अंजाम दिया है। बताया जा रहा है कि जिस महिला की तस्वीर आरोपी युवक ने Facebook पर Viral किया है, वह महिला आगामी पंचायत चुनाव के लिए हरला पंचायत की संभावित मुखिया प्रत्याशी है। वहीं मुखिया प्रत्याशी का आरोप है कि आगामी पंचायत चुनाव में संभावित मुखिया प्रत्याशी होने के कारण उनकी छवि खराब करने के लिए प्रिंस शाह ने ऐसी घिनौनी हरकत की है। उसने तस्वीर को एडिट कर सोशल मीडिया पर जानबूझकर Viral किया है। बिहार में हाल के दिनों में पंचायत चुनाव होने वाला है, जिसको लेकर राज्य निर्वाचन आयोग और बिहार सरकार तैयारी जोरों पर कर दी है। बिहार में हाल में ही पंचायत चुनाव होने वाला है, जिसकी तैयारियां जोरों पर है। लेकिन पंचायत चुनाव से पहले ऐसी घिनौनी वारदात को एक युवक ने अंजाम दिया, जिसे पुलिस ने गिरफ्तार कर जेल में भेज दिया है। वहीं मुखिया प्रत्याशी का कहना है कि युवक ने जानबूझकर किया, क्योंकि वह इस बार आने आगामी पंचायत चुनाव में मुखिया प्रत्याशी के रूप में खड़े होने वाली है। वहीं युवक ने फोटो को एडिट कर सोशल मीडिया पर Viral किया है।
ऐसी ही तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे Live Bihar. धन्यवाद। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी सब्सक्राइब कर ले और Facebook पर लाइक करना ना भूलें।
Live Bihar यूट्यूब पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।